नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि जो लोग, जो छात्र उत्तर प्रदेश Police bharti की इंतजार कर रहे थे कि उसका NOTIFICATION कब आएगा कब आएगा, तो उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उत्तर प्रदेश Police bharti का जो NOTIFICATION है वो जारी कर दिया गया है। तो वो जो NOTIFICATION है वो आज ही जारी किया गया है। तो मैं पूरा NOTIFICATION इस वीडियो में पूरा पढ़ के सुनाऊंगा, ए टू जेड सारी जानकारी मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या जानकारी रहेगी, सारी एक एक पॉइंट्स जो होगा वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में पढ़ के दिखाऊंगा। तो इसकी ऑफिशियल साइट पर जाकर आप लोग भी चाहते हैं तो इसका ऑफिशियल NOTIFICATION रीड कर सकते हैं, या आप लोग देख सकते हैं लेटेस्ट नोटिस में दिखाई दे रहा है, Police में आरक्षी नागरिक Police के पदों पर सीधी भर्ती 2023 के संबंध में विज्ञप्ति। आप लोग इस पर क्लिक करके भी आप लोग इसका जो ऑफिशियल NOTIFICATION है वो रीड कर सकते हैं। मैं आप लोगों को पूरा स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी समझाऊंगा, स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक। तो इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसका जो NOTIFICATION होगा वो खुल जाएगा। जब NOTIFICATION खुलेगा तो आप लोग देखेंगे आपके सामने NOTIFICATION जो होगा वो इस तरीके से आएगा। तो आप लोग ये देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं जिससे आप लोग भी सही तरीके से वीडियो में ही पढ़ सकें। आप ये देख सकते हैं आज की ही डेट में 23 दिसंबर 2023 को आज ये NOTIFICATION जो है वो जारी किया गया है। ये विज्ञापन एवं अन्य सुसंगत योजनाएं बोर्ड की वेबसाइट U P P B P B dot G O V dot in पर उपलब्ध रहेंगी, कृपया समय सारणी देखें। तो आप लोग देख सकते हैं जो भर्ती निकली हुई है किस किस श्रेणी के लिए कितनी कितनी भर्ती है। अनारक्षित के लिए जो है वो 24,102 पोस्टें रखी गई हैं, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए 6,024 पोस्टें हैं और ओबीसी वालों के लिए 16,264 पोस्टें हैं और एससी वालों के लिए जो है 12,650 पोस्टें हैं और एसटी वालों के लिए 1204 पोस्टें हैं। टोटल जो पद हैं वो 60,244 पद हैं। आरक्षी नागरिक Police के पद पर भर्ती हेतु पुरुष एवं महिला अभ्यर्थी पात्र होंगे। अब इसमें जो ऑनलाइन प्रारंभ होने की तिथि है वो आप लोग देख सकते हैं, समय सारणी, आवेदन की जो समय सारणी वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर ये दिखा दे रहा हूँ। मैं पूरा NOTIFICATION आप लोगों को रीड करके दिखाऊंगा, सारी की सारी जानकारी आप लोगों को बताऊंगा। तो आप लोग वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, जिससे आप लोगों को पूरी की पूरी सही जो जानकारी है, अगर आप फॉर्म भरना चाहते हो तो आप लोगों को पूरी सही जानकारी हो सके। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं जो ऑनलाइन फॉर्म भरे जाने की जो तिथि है वो 27/12/2023 है, मतलब 27/12/2023 से आप लोगों को जो फॉर्म है वो ऑनलाइन होना प्रारंभ हो जाएंगे और 16/1/2024 तक आप लोग जो इसके फॉर्म है वो भर सकते हैं। और शुल्क समायोजन वो आवेदन पत, आवेदन में संशोधन की जो अंतिम तिथि है वो 18/1/2024 है। आवेदन जो शुल्क रखा गया है वो 400 रुपये जो शुल्क है वो रखा गया, मतलब चाहे ओबीसी के हों चाहे एसटी के हों, किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट हों, उन सभी के लिए जो फीस रखी गई है वो 400 रुपये फीस रखी गई है।
अब इसमें आप ये देख सकते हैं, राष्ट्रीयता तो आप जानते ही हैं, राष्ट्रीयता जो है भारत का नागरिक नागरिक होना चाहिए और तिब्बती शरणार्थी हो जो भारत में स्थायी निवास के अभिप्राय से पहली जनवरी उन्नीस सौ बासठ के पूर्व भारत आया हो। मतलब जो भी व्यक्ति तिब्बत के शरणार्थी हैं जो उन्नीस सौ बासठ के पहले के आए हुए हैं, उनके परिवार के जो भी छात्र हैं वो फॉर्म भरना चाहते हैं वो भर सकते हैं। अब हम इसको नीचे की तरफ आपको लेकर चलते हैं। मैंने आपको बता दिया अर्हताएं ये जो थी ये मैंने आपको पहले ही पढ़ के सुना दी। राष्ट्रीयता के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब इसके नीचे की तरफ जो आएंगे आप लोग देखेंगे, अब हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, जो पढ़ाई है कहाँ तक कौन-कौन छात्र जो है वो फॉर्म भर सकते हैं। जिन छात्रों ने भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष आहत होनी आवश्यक है। मतलब जिन छात्रों ने हाई स्कूल और इंटर कर लिया है वो छात्र इस फॉर्म को जो है भर सकते हैं। अब उसकी जो एज है, उम्र है जो वो कितनी रखी गई है, वो उम्र के बारे में आप लोगों को इसमें आगे बताएंगे। अभी जो मैंने आप लोगों को क्वालिफिकेशन थी कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखी गई है, वो क्वालिफिकेशन मैंने आप लोगों को इसमें बताई। अब आगे का जो NOTIFICATION है इसको स्क्रॉल करते हुए ऊपर की तरफ लेकर चलता हूं। अब यहाँ पर अधिमानी अर्हताएं जो हैं वो देख सकते हैं। अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को अधिमान दिया जाएगा, मतलब प्रीफरेंस जो होगा वो किनको दिया जाएगा। नंबर एक पर जो है D O E A C C और N I L T society से कंप्यूटर में उच्च स्तर का जिनके पास डिप्लोमा होगा, प्रमाण पत्र होगा, उनको दिया जाएगा प्रीफरेंस। प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक की सेवा की हो, या नंबर तीन है राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, इन लोगों को जो होगा वो प्रेफरेंस दिया जाएगा। अब मैंने बताया आयु सीमा, तो आयु सीमा के लिए नीचे देख सकते हैं भर्ती के लिए आवश्यक है कि आप लोग देखेंगे, अभी मैं इसको थोड़ा सा और ऊपर कर लेता हूं। अब देख सकते हैं पुरुष अभ्यर्थी ने दिनांक एक सात दो हजार तेईस को अठारह वर्ष की आयु जो है वो प्राप्त कर ली हो, मतलब एक सात दो हजार तेईस को जो आपकी उम्र है वो अठारह वर्ष पूरी होनी चाहिए। बाईस वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जो जन्म है वो दो जुलाई दो हज़ार एक से पूर्व का होना चाहिए और एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बाद का नहीं होना चाहिए। मतलब दो जुलाई, दो जुलाई दो हज़ार एक से एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बीच होना चाहिए, इसके बाद का नहीं चाहिए होना चाहिए और दो जुलाई दो हज़ार एक से पहले का नहीं होना चाहिए। महिला अभ्यर्थी ने दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस को अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और पच्चीस वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जो जन्म है वो दो जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे से पूर्व ना हुआ हो और तथा एक जुलाई दो हज़ार बाईस के बाद नहीं हुआ हो, मतलब जो दो जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले ना हुआ हो और एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बाद नहीं हुआ हो। अब आगे जो इसका NOTIFICATION है नीचे देख सकते हैं, परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों तथा ऐसी अन्य श्रेणियों को अभ्यर्थियों केवल उत्तर प्रदेश के मूल निवासी के लिए अधिकतम आयु सीमा में छूट अर्थात प्रवत शासन देशों में निहित प्रावधानों के अनुसार अनुमान होगी। अब चरित्र, सभी का जो चरित्र है वो ऐसा होना चाहिए कि सरकारी सेवा में सेवा योजन के लिए सभी प्रकार से उपयुक्त हो सके। नियुक्ति प्रतियोगिता से संबंध में अपना समाधान किया जाएगा। अब वैवाहिक स्थिति क्या रहेगी? वैवाहिक स्थिति आप देख सकते हैं, नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष अभ्यर्थी पात्र ना होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां जीवित हों, या ऐसी महिला अभ्यर्थी पात्र ना होगी जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया हो जिसकी पूर्व से पत्नी जीवित हो। परंतु सरकार किसी व्यक्ति को इस नियम के प्रावधान से छूट दे सकती है यदि उसका समाधान हो जाए। ऐसा करने का विविध कारण जो है वो होना चाहिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं नोटिस यहाँ पर नीचे टिप्पणी दी गई है, वो आप पढ़ सकते हैं। शारीरिक स्वास्थ्य दी गई है। अब यहाँ पर जो नियमावली दी गई है वो भी आप देख सकते हैं। अब हम मेन चीज है वो भर्ती प्रक्रिया। भर्ती प्रक्रिया सबसे मेन चीज जो है वो भर्ती प्रक्रिया है। भर्ती प्रक्रिया जो होगी वो किस तरीके से कैसे रहेगी वो देख सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, यह चयन उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी एवं मुख्य आरक्षी सेवा नियमावली 2015 यथा संशोधित उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी एवं मुख्य आरक्षी सेवा प्रथम संशोधन नियमावली 2017 समय समय पर संशोधित अधीन किया जाएगा। यह नियमावली बोर्ड की वेबसाइट U P P B P B dot G O V dot in पर अभ्यर्थियों को अवलोकन हेतु उपलब्ध है। अब लिखित परीक्षा की हम बात करते हैं। सबसे पहले जो होगी इसकी लिखित परीक्षा कराई जाएगी। ऐसे अभ्यर्थी जिनके आवेदन पत्र प्रथम दृष्टया में सही पाए जाएंगे से ऑफलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। मतलब आप लोगों का जो एग्जाम होगा वो ऑनलाइन नहीं होगा, ऑफलाइन आप लोगों का जो एग्जाम जो है वो होगा। और दो घंटे जो इसकी समय अवधि है वो दो घंटे की रहेगी और जो इसका लिखित पेपर होगा वो 300 अंकों का होगा और कुल जो प्रश्न होंगे वो 150 प्रश्न होंगे, जिसमें से अगर आपका गलत होता है तो जो निगेटिव मार्किंग रहेगी वो माइनस जीरो पॉइंट फाइव रहेगी। मतलब प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित होंगे। अगर आपका प्रश्न गलत होगा तो उसके लिए जो है माइनस जीरो पॉइंट फाइव परसेंट जो होगी ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। अब आगे आप बात कर सकते हैं लिखित परीक्षा की पालियों के बारे में। यहाँ पर पालियों के बारे में सारी जानकारी दी गई है कि लिखित परीक्षा के उपरांत बोर्ड द्वारा उत्तर कुंजी पुस्तिका प्रकाशित की जाएगी तथा प्रश्नों एवं उत्तर विकल्पों के बारे में अभ्यर्थियों से आपत्ति आमंत्रित की जाएगी, जिस पर अभ्यर्थी अपनी आपत्तियां ऑनलाइन प्रस्तुत कर सकते हैं। यदि कोई प्रश्न या उत्तर विकल्प त्रुटिपूर्ण पाए जाते हैं तो ऐसे प्रश्नों को निरस्त कर दिया जाएगा और उन निरस्त प्रश्नों के अंकों का विवरण माननीय उच्च न्यायालय न्यायालय इलाहाबाद में रिट याचिका संख्या छब्बीस उनहत्तर दो हजार नौ पवन कुमार अग्रिम बनाम उत्तर प्रदेश लोक सेवा में स्थापित व्यवस्था के अनुसार निम्न सूत्रों के अनुसार किया जाएगा। अब नीचे आप आएंगे, नीचे इसका देखेंगे ओ एम आर सीट वाला जो आपको दिखाया गया है लिखित परीक्षा ओएमआर उत्तर पत्रक पर होगी। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर हेतु चार विकल्प होंगे। अभ्यर्थियों को उनमें से किसी एक विकल्प को चुनना है जो प्रश्न का सही उत्तर हो। ओएमआर उत्तर पत्र की तीन प्रतियाँ होंगी, जिसमें से मूल प्रति बाह्य एजेंसी, द्वितीय प्रति बोर्ड, तृतीय प्रति अभ्यर्थी की होगी। अभ्यर्थी द्वारा मूल प्रति अपने साथ ले जाने पर उसका जो एग्ज़ाम होगा वो निरस्त माना जाएगा। अब नीचे आप आते हैं अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण। लिखित परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। कुल रिक्तियों की संख्या को दृष्टिगत रखते हुए बोर्ड द्वारा योग्यता के आधार पर राज्य की आरक्षण नीति के अनुसार इस परीक्षा के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या का विनिश्चय किया जाएगा। अब नीचे अभिलेखों की समीक्षा। लिखित परीक्षा में अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त कुल अंकों के आधार पर राज्य की आरक्षण नीति के अनुसार एक श्रेष्ठता सूची तैयार की जाएगी। इस श्रेष्ठता सूची में स्थान प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को पात्रता, आयु में स्थिरता, अभ्यर्थियों द्वारा अपनी आरक्षण श्रेणी के दावे की पुष्टि करने वाले अभिलेख प्रमाण पत्र अनिवार्य अधिमानी अर्हता आदि के संबंध में सुसंगत अभिलेखों के साथ अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण दल के समक्ष उनके समस्त उनके अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण के लिए बुलाया जाएगा। अब नीचे आते हैं, जो हाइट के बारे में बात कर रहे हैं, हाइट के बारे में मैंने यहाँ पर आपको दिखाया कि हाइट क्या रहेगी। जो पुरुष अभ्यर्थी शारीरिक मानक परीक्षण, पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम शारीरिक मानक निम्नवत है ऊंचाई, मतलब जो सामान्य वर्ग के और ओबीसी के और अनुसूचित जाति के जो पुरुष हैं पुरुष हैं, उनकी जो न्यूनतम आयु मतलब उम्र होने, वो सॉरी न्यूनतम जो हाइट होनी चाहिए, ऊंचाई जो होनी चाहिए वो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। और अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी वालों के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए जो ऊंचाई है वो 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीना जो है वो सामान्य अन्य पिछड़ा वर्गों और अनुसूचित जातियों के लिए अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम सीने का माप उनासी सेंटीमीटर बिना फुलाने पर, और फुलाने पर जो है वो 84 सेंटीमीटर मतलब चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और अनुसूचित जनजातियों के अभ्यर्थियों के लिए 77 सेंटीमीटर बिना फुलाने पर और कम से कम बयासी सेंटीमीटर फुलाने पर होना चाहिए। न्यूनतम 5 सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। अब महिलाओं की बात करते हैं, महिलाओं के बारे में यहाँ पर देखा देख सकते हैं, मैं आपको पढ़ के सुना दे रहा हूँ। महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम शारीरिक मानक निम्नवत हैं। ऊंचाई, महिला की जो ऊंचाई है सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति की जो महिला है वो एक सौ बावन सेंटीमीटर की होनी चाहिए उसकी ऊंचाई, और एसटी वाली जो महिला है उसकी जो ऊंचाई है एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होना चाहिए, और उसका जो वजन है वो वजन जो है वो 40 किलोग्राम न्यूनतम होना चाहिए। अब शारीरिक दक्षता परीक्षण की बात करते हैं। अब लेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से शारीरिक दक्षता परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी जो अहकारी प्रकृति की होगी। इस शारीरिक दक्षता परीक्षा में अर्ह होने के लिए पुरुष अभ्यर्थियों को हेतु 4.8 किलोमीटर की दौड़ 25 मिनट में पूरी करनी होगी। मतलब जो पुरुष हैं उनके लिए 4.8 किलोमीटर की जो दौड़ होगी वो 25 मिनट में पूरी करनी होगी और महिला अभ्यर्थियों के लिए 2.4 किलोमीटर की दौड़ जो होगी वो 14 मिनट में पूरी करनी होगी। वे अभ्यर्थी जो विहित समय के भीतर दौड़ पूरी नहीं करते हैं भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे और उसी स्तर पर चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। अब नीचे आते हैं चयन एवं अंतिम योग्यता सूची, इसके बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है बोर्ड के द्वारा कोई भी प्रतीक्षा सूची तैयार नहीं की जाएगी, मतलब जो भी सिलेक्शन होगा वो तुरंत होगा, उसमें वेटिंग लिस्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं रहेगा। अब सा का फर्स्ट जो है वो ये बता रहा है दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के अंक समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को वरीयता प्रदान की जाएगी जो अधिमानी अर्हता है। यदि कोई हो रखते हो, एक से अधिक अधिमानी अर्हता रखने वाले अभ्यर्थियों को केवल एक ही अधिमानी अर्हता का लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद भी यदि दो या अधिक, दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के अंक समान हों तो अधिक आयु वाले अभ्यर्थियों को अधिमान प्रदान किया जाएगा। यदि उपयुक्त विचारों के बाद भी दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के अंक एक समान हों तो अभ्यर्थी की अधिमानता का अवधारण हाई स्कूल प्रमाण पत्र में उल्लेखित उनके नामों के अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम के अनुसार किया जाएगा। अब नीचे आप आएंगे तो देखेंगे आरक्षण एवं आयु सीमा में छूट। तो यहाँ पर जो रिजर्वेशन छूट है, मतलब आरक्षण और जो सीमा आयु सीमा में जो छूट है वो किस किस के लिए कितनी कितनी छूट रहेगी, जो लोग इसमें नहीं हो रहे हैं तो उनके लिए कितनी छूट रहेगी, वो छूट के लिए आप लोग इसमें देख सकते हैं कि किस किस के लिए कितनी जो छूट है वो रहेगी। शासना आदेश आप देख सकते हैं। अब हम नीचे आएंगे, नीचे देखेंगे, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे, आप देखेंगे छूट के लिए दिखाएगा लंबवत वर्टिकल आरक्षण। तो अनुसूचित जाति के लिए जो है वो पांच वर्ष की छूट रखी गई है। उनका जो प्रमाण पत्र होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र का प्रारूप होना चाहिए और जो उसका अधिकारी होना चाहिए जिला अधिकारी के द्वारा होना चाहिए, अतिरिक्त जिला अधिकारी होना चाहिए, सिटी मजिस्ट्रेट, उप जिला मजिस्ट्रेट, तहसीलदार, जिला समाज कल्याण अधिकारी होना चाहिए। अब नीचे आते हैं, अनुसूचित जनजाति की बात करते हैं। अनुसूचित जनजाति जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों तथा अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी। अनुसूचित जनजाति के लिए जो पाँच वर्ष की छूट रहेगी, इसका भी जो प्रमाण पत्र है वो जिला अधिकारी, अतिरिक्त जिला अधिकारी, सिटी मजिस्ट्रेट, उप जिला मजिस्ट्रेट, तहसीलदार, जिला समाज कल्याण अधिकारी के द्वारा होना चाहिए। ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग वालों के लिए पाँच साल की छूट रहेगी, वो छूट आप उसके नियमानुसार देख सकते हैं, नियमानुसार छूट रहेगी। अब हम नीचे आते हैं, नीचे आप देख सकते हैं इसका जो NOTIFICATION है स्वतंत्रता सेनानी वाला आप देख सकते हैं, क्षैतिज वाला जो था यहाँ पर ये, ये सारे NOTIFICATION दिखाए गए हैं, नोट में दिखाया गया है, ये भी देख सकते हैं। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी का तात्पर्य उत्तर प्रदेश के ऐसे अधिवासी से है जिसने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था और जिसने वीरगति प्राप्त की हो या जिसने कम से कम दो माह की अवधि के लिए कारावास का दंड भोगा हो। नंबर तीन है, जो नजरबंदी या विचार, विचाराधीन बंदी के रूप में जेल में कम से कम तीन मास की अवधि के लिए निरुद्ध हुआ हो या जिसने, जिसमें कम से कम दस बेतों का दंड भोगा हो या जो गोली से घायल हुआ हो या जिसे फरार घोषित किया गया हो या जो पेशावर कांड में रहा हो या जो आज़ाद हिंद फौज का सदस्य रहा हो या जो इंडिया इंडिपेंडेंस लीग का प्रमाणी सदस्य रहा हो या जिसने गांधी इरविन समझौते के अधीन रिहा किया गया हो। इस खंड के प्रयोजनों के लिए ऐसे व्यक्ति को स्वतंत्रता संग्राम सेनानी नहीं माना जाएगा जिसने माफी मांगी हो उसे माफ कर दिया हुआ। मतलब इस खंड के अंदर जिन लोगों ने माफी मांग ली थी और उन्हें माफ कर दिया गया था वो लोग जो है उसके पात्र नहीं होंगे। भूतपूर्व सैनिक, भूतपूर्व सैनिक के लिए आप लोग इसका जो NOTIFICATION है वो देख सकते हैं। अब हम सबसे नीचे हम आएंगे, इसका जो पेज है नेक्स्ट वाला वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। भूतपूर्व सैनिक वाला आप लोग स्वयं देख सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया, जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वो मैं आपको बता देता हूँ कैसे कैसे होगी। सबसे पहले आप लोगों को इसका जो NOTIFICATION है वो रीड कर लेना होगा। NOTIFICATION मैंने आपको दिखा दिया। उसके पश्चात आरक्षी नागरिक police के लिए कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आगे की प्रक्रियाओं को पूर्ण करना होगा। मतलब आप लोग समझ सकते हैं जब इसकी ऑफिशियल साइट पर आएंगे U P P B P B dot G O V dot in पर जब आप आएंगे तो वहां जाकर ऑल NOTIFICATION एंड एडवर्टाइजमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जब जैसे ही क्लिक कर देंगे उसके पश्चात आरक्षी नागरिक police के लिए कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन आएगा उस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। क्लिक करके आगे की प्रक्रियाओं को पूर्ण करना होगा। सभी अभ्यर्थी आवेदन पत्र के प्रारूप को भरे जाने हेतु निर्देशों को भली भांति समझ लें तथा अनुसार आवेदन करें। इसके बाद अभ्यर्थी को आवेदन शुल्क का भुगतान online debit card, credit card, internet banking, UPI के माध्यम से करना होगा। अब नीचे आते हैं, हेल्पलाइन की बात करते हैं। मैं आपको ये घेरे में दिखा देता हूँ। ये सबसे मेन पॉइंट है कि आवेदन पत्र भरने में आ रही किसी भी समस्या के निराकरण हेतु हेल्पलाइन नंबर जीरो चवालीस four double seven four nine zero one zero जारी किया जा रहा है, जो आवेदन करने की अंतिम तिथि अठारह एक दो हज़ार चौबीस तक क्रियाशील रहेगा। मतलब ये जो हेल्पलाइन नंबर है वो अठारह एक दो हज़ार चौबीस तक ही काम करेगा। तो आप ये घेरे में ये नंबर नोट कर सकते हैं। अगर किसी भी स्टूडेंट को फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप लोग ये जो नंबर मैंने आपको बताया है zero double four four double seven four nine zero one zero, इस पर आप लोग जो है संपर्क कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर सारे विकल्प देख सकते हैं कि किस किस तरीके से कैसे फॉर्म भरा जाएगा। तो जो जो महत्वपूर्ण जानकारी थी वो जानकारी मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता दी। बाकी अगर आप लोगों को कोई भी डाउट्स है, कोई भी समस्या है, आप लोग कुछ भी पूछना चाहते हैं, कोई जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। और आप लोग चैनल पे नए हैं और आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे अभी जैसे ही ये फॉर्म ऑनलाइन होंगे UP POLICE वाले, तो मैं जैसे ही फॉर्म ऑनलाइन होंगे, फॉर्म ऑनलाइन की एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा, जिससे आप लोग सही तरीके से अपना जो फॉर्म है वो भर सकें। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लास्ट में ये दिखाया गया है कि जो आपको जो प्रमाण पत्र हैं वो डिजी लॉकर से भी अपलोड कर सकते हैं और उसकी प्रति भी स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं। फोटो और जो हस्ताक्षर है उसका भी साइज यहाँ पर दिया गया है। फोटो जो होना चाहिए वो रंगीन फोटो होना चाहिए, 20 से 50 केबी के बीच का होना चाहिए। हस्ताक्षर जो है वो 5 केबी से 20 केबी के बीच होना चाहिए। तो जो भी जानकारी आप लोग चाहते हैं वो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। और जैसे ही इसके फॉर्म ऑनलाइन होना प्रारंभ होंगे मैं एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा और किस तरीके से कैसे आप लोग फॉर्म भरेंगे सारी स्टेप बाय स्टेप जानकारी उसमें समझा दूंगा। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को शेयर भी जरूर करें।